मैं देवेंद्र कुमार बड़ोरा बिहार से उपस्तित हुए हैं यहां पे जमनिय विधान सभा में घरोहियां ग्राम में और इस समय चुनाओ का महोल बहुत जोर सोर से चल रहा है उस मुद्दा को लेकर यहां पे हमारे बीच में जनता उपस्तित हुए हैं और हमारे गार्जियन है इस समय जो महोल चल रहा है चुनाओी मुद्दा को लेकर के हवा चल रहा है और बहुजन समाज पार्टी और बिजेपी और कांग्रेस और चंद सेखर की पार्टी है सब लोग चुनाव लोड़ रहे हैं तो क्या लगता है यहां से कौन जीत कर जाएगा यहां पर बहन जी बहुजन समाज पार्टी जीत कर जाएगी और हमारे देश में हमारे इस छेत्र में परवेज खान को सब सार्वे समाज ओट दे रहा है और हमारा सब सच्छम है मनरेटी और बहुजन समाज के लोग दलित भी उनको सपोर्ट कर रहा है यही हमारा सब लोग का सिधान्त है हम लोग सदियों से हम लोग बहुजन समाज पार्टी को बहांजी को वोट करते आये हैं आज भी करेंगे उन्हीं को क्या लगता है कि उत्तर परदेश बिदान सभा चुनाव में पूर बहुजन समस्पार्टी को बहांजी को बनेगी परेश भीया को जिता देना है ठीक है तो हाँ तो भीया यह बताए कि सुनने में लगता है कि फारवड कहीं न कहीं बढ़ चड़कर हिसा ले रहे हैं बोजन स समाज़ पार्टी को इसका खान बताए है फारवड समाज इसलिए देगा बहुजन समाज पार्टी को ओट कि बहुजन समाज पार्टी की जब भी सत्ता रहे है 2007 से लेकर बारत तक उसमें सरो समाज यानी हर कौम के लोग सुरद्चित पाया है उनका साशन इतना तगड़ा रहता है बहुजी का कि हर आदमी अपने आपको मफुज रहता है और यह जो भरस्टा चार रेप और पीडित मतलब वह सब चीज बंध हो जाता है कि इसलिए उनकिस आपको क्यों लगता है कि बीजेपी और कांग्रेस को ब्रामर जो है हरो कलास से ब्रामर फाकुर बोट नह यह दिखाया गया भाजपा सरकार में कि अब भरतिय जनता पार्टी ब्रामर और सरो समाज की नहीं रही और सिर्फ सिर्फ छत्रियों और ठाक्रों की रागी इसलिए वह सब पीडित्रोंगर के ब्यास्पी बहुत-बहुत धन्यबाद और आगे चलते हैं हमारे गार्जियन अब क्या नाम पड़ेगा तो क्या लगता है आपको कि अब की बार बहुजन समझ पार्टी की सरकार बनेगी आपकी बिदान सब्सक्राइब कौन सा परतियासी खड़े हैं वह उस यह गराम के प्रवेज खान जी है उनका दूसरा पीड़ी यह बहुजन समाज में रहते हु हैं असलम नेता भी बहुजन से खड़े हुए थे और यह दुबारा बहुजी ने खुस होकर पे यह हमारी पार्टी और कमेटी में हमेशा 20 साल से यह प्रवेज खान ने परियास करते आ रहे हैं आज बहुजी ने खुस होकर उनको टीगट दे दी है वेगर पैसे क्या लग में ताल मेल जो चला रही है सब देखार है हाँ अब बताएए कि किसका सरकार बनेगा सरकार बहुजन का बनेगा बहुजों समस्राटी की सरकार बनेगी क्या आप क्या बोलना चाहेंगा यहीं जो यह लोग बोले हैं ठीक है ठीक है आगे आते हैं पूछते हैं हाँ महिलाओं से पूछते हैं क्या लगता है आप लोगों को वह समस्राटी की सरकार बनेगी हां पनेगी क्योंकि जो इस समय हर्दम लागडाउन लगा रहे हैं इसमें गरीबों को परसानी भी और बच्चों की जदा करके पढ़ के तरफ जाएं क्योंकि देश के भवी से बच्चे ही हैं और इनकी पढ़ाई भरबाद हो रही है और इसलिए हम लोग ना खुछ से बीजेए भी से तो अब बहुत बहुत धन्यवाट ठीक है आगे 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 यह हां क्या लगता है सरकार बनेगा हां बहुत बहुत बहुत बहुत धन्यवाद यहां पर देखिए बाहर गाओं में चलकदमी लगाने के बाद करमस्थल पर जाने के बाद पता चलता है हर गाओं के सदत से लोगों का यही कहाना है कि अब की बाहर बहुत जी का सरकार अब की बार कोई का चारा बार चलने वाला नहीं है चाहे जमनिया विधानसवाँ चुनाव हो अब की से सरकार मीडिया भ़फरों सर्कार मिडिया के अनुसार और सक बनने जा रही है मरिश्ट्री मीडिया भले ही अपने बार्फ़ों सब्सक्राइब रेट बटम दबाईए और बेल आइकन दबाईए बहुत बहुत धन्यवाइब बेकर बेकर